आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें प्रश्न दिया हुआ है कि शुद्धिकरण की क्रिस्टलीकरण प्रक्रिया में हम क्रिस्टल प्राप्त करने के लिए मिश्रण को रिक्त स्थान करते हैं, ठंडा करते हैं, फ्रीज करते हैं, पिघलते हैं, पिघलना या ऊपर के सभी। देखिए, अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो क्रिस्टलीकरण प्रक्रिया है, जो कि शुद्धिकरण की सर्वोत्तम जो कि विधि है, अगर देखें कि ये जो है क्रिस्टल प्राप्त करने के लिए इसमें मिश्रण को जो कि क्या किया जाता है वो यहाँ पे हमें बताना है। तो अगर हम देखें कि क्रिस्टलीकरण जो है वो जो कि शुद्धिकरण में अगर देखें तो उसको जो कि ठंडा ठंडा किया जाता है। चलिए यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो कि क्या होती है। तो देखिए, क्रिस्टलीकरण जो कि यह वह विधि है जो ठोस पदार्थों, यानी कि ये सबसे पहली बात कि ये शुद्धिकरण की सर्वोत्तम विधि, वहीं ये जो है विधि ठोस पदार्थों को शुद्ध करने में इसका उपयोग जो कि उपयोगी है, और साथ ही इसके द्वारा क्रिस्टल के रूप में जो शुद्ध ठोस है उसको विलयन से पृथक करते हैं। और अगर हम इसके आगे की बात करें कि हम यहाँ पे जो कि इसका एक उदाहरण देते हैं, देखिए इसका उदाहरण हम देख देते हैं यहाँ पर, जैसे कि कॉपर सल्फेट, इससे हम समझते हैं। देखिए कॉपर सल्फेट जो है, कॉपर सल्फो सल्फेट जो कि इसका जो अशुद्ध नमूने को अगर हम जल की न्यूनतम मात्रा में घोल दिया जाता है इसको, तो इसकी जो अशुद्धियां होती हैं उस अशुद्धियों को छानकर अशुद्धियां जो है हटा ली जाती हैं। फिर इसको जो कि घोल को गर्म कर असं संतृप्त जो कि विलयन यहाँ से प्राप्त करते हैं और फिर कमरे के तापमान पर इसे ठंडा होने दिया जाता है और शुद्ध कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल यहाँ से प्राप्त किए जाते हैं। तो कॉपर सल्फेट जो कि यहाँ पर अगर देखें कि इसके अशुद्ध नमूने को जो कि हम यहाँ पे इसी के क्रिस्टलीकरण जो है, क्रिस्टलीकरण क्रिस्टलीकरण प्रक्रिया इसके ही द्वारा जो कि प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि इसका जो रिक्त स्थान हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर ठंडा, जो कि यहाँ पे देखिए पहला विकल्प दिया हुआ है कि इसे ठंडा करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसके जो घोल को जो है गर्म किया जाता है और तब तक गर्म किया जाता है जब तक संतृप्त विलयन जो कि प्राप्त हो। तो देखिए संतृप्त विलयन जब प्राप्त हो जाता है फिर इसको कमरे के तापमान पर ठंडा होने के लिए रख दिया जाता है। उसके बाद जो कि हम शुद्ध कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल यहाँ से प्राप्त कर लेते हैं। तो यहाँ से इस प्रश्न का आंसर जो कि हो जाएगा पहला विकल्प। तो पहला विकल्प यहाँ से इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।